हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Blender 2.93.4 कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 10 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टैप कर देना है ब्लेंडर और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ब्लेंडर का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। ओपन होते ही आपको होम पेज पे ही दिख जाएगा Download Blender, या तो आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा या नहीं तो आपको क्या करना है, सेकंड टैब दिखेगा डाउनलोड का, या तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। दोनों में से आप कहीं भी क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। बाकी इस पेज का लिंक आपको फेसबुक या नहीं तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, या तो आप वहां से लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर क्यूआर में पेस्ट कीजिएगा, इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा Download Blender 2.93.4, या तो आप यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं या नहीं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, डायरेक्ट ईएक्सी डाउनलोड करने के लिए या तो आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा या तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। दोनों में से आप कहीं भी क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट ईएक्सी डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी ईएक्सी को सेव करना चाहते हो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ईएक्सी डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने ईएक्सी को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से ईएक्सी दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस ईएक्सी के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, प्रॉपर्टी दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने से पहले एक चीज मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये लेटेस्ट वर्जन केवल 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम में ही काम करेगा। चाहे विंडो 11 हो, 10 हो, 8 हो, 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम होगा तो ही आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। यदि 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं होगा तो आप इसको इंस्टॉल मत कीजिएगा, आपके केस में ये काम नहीं करेगा। इसीलिए आपको क्या करना है, इसको इंस्टॉल करने से पहले आपको चेक कर लेना है आपके केस में 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है या नहीं है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे दिस पीसी दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे चेक कर लेना है सिस्टम टैब के आगे क्या लिखा हुआ है। यदि आपके केस में यहाँ पे 32 बिट लिखा होगा तो आपके केस में ये इंस्टॉल नहीं होगा। यदि आपके केस में यहाँ पे 64 बिट लिखा होगा तो आपके केस में इंस्टॉल हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में 32 बिट है तो इसको इंस्टॉल करने के लिए दो सोल्यूशन है। पहला सोल्यूशन ये है कि आपको क्या करना है, आपको 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना होगा, उसके बाद आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। यदि आप ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल नहीं करना चाहते हैं, उसी के अंदर आप 32 बिट के अंदर आप इसको यूज करना चाहते हैं, तो इस केस में क्या है कि ओल्ड वर्जन आता है, ओल्ड वर्जन आप यूज कर लीजिएगा, ओल्ड वर्जन आपके केस में काम करने लग जाएगा, वो 32 बिट में इंस्टॉल हो जाएगा, लेकिन वो ओल्ड वर्जन होगा, लेटेस्ट वर्जन काम नहीं करेगा। तो इस तरह से आप यहाँ से चेक कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ से आप ओपन करके भी इंस्टॉल कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं यह इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब यदि आप इस ईएक्सी को सेव करके रखना चाहते हैं तो किसी और ड्राइव में सेव करके रख लीजिएगा, या नहीं तो आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं। अब हम चेक करेंगे जो इंस्टॉल किया प्रॉपर काम करता है या नहीं करता है। इसके लिए आपको क्या करना है, इस सॉफ्टवेयर को ओपन करके चेक कर लेना है। ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप यहाँ पे डबल क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, सर्च बार में जाके यहाँ पे आप सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। दोनों में से आप कहीं से भी क्लिक करके ओपन कर लीजिएगा। हम देख रहे हैं ये ओपन हो चुका है विदाउट कोई एरर। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। अभी आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको इसका वर्जन भी लिखा हुआ दिख जाएगा 2.93.4, यही आज के डेट में लेटेस्ट वर्जन है। अब यदि आप यहाँ पे क्विक सेटअप करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको शॉर्टकट सेलेक्ट करना है, आपको कैसा चाहिए यहाँ पे अपने हिसाब से शॉर्टकट सेलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्शन विथ सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको लेफ्ट में चाहिए राइट में चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आप थीम सेलेक्ट कर सकते हैं, आपको कौन सा थीम चाहिए आप अपने हिसाब से यहाँ पे थीम सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। आप लोग जानते ही होंगे इसके अंदर मल्टीपर्पज के लिए काम आता है। इसके आप जनरल पर्पस के लिए भी यूज कर सकते हैं। इसके अंदर आप 2D animation भी बना सकते हैं, इसके अंदर आप एडिटिंग भी कर सकते हैं, इसके अंदर वीएफएक्स भी बना सकते हैं। यह मल्टीपल यूज के लिए काम आता है। तो यहाँ पे अब आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा आपको किसके हिसाब से यहाँ पे यूज करना है, आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर लीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.